कलर शैनल पर टेलीकास्ट होने वाले सीरियल उडारिया के आज के एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि जैसमीन और फतह दोनों ही इंडिया जाने के लिए तयार होंगे लेकिन जैसमीन फतह को कहेगी कि वो इंडिया जाकर क्या करे जहां पर कोई भी उसे एकसेप्ट नहीं करेगा और अब तो तान्या ने भी मना कर दिया है उनके साथ जाने से ऐसे में कोई फाइदा नहीं है वापस लोटने का जिसके बाद तान्या की एंट्री होगी और तान्या उन दोनों को बताएगी कि वो उनके साथ इंडिया जाने के लिए तयार है जिसके बाद जै गलत नजर से देखेंगे और वो इस बात पर अभिराज से भीड़ती कोई नजर आएगी कि क्या तुम हमेशा इसी तरह के वीडियो बनाते रहते हो जिसके बाद अभिराज ऐसे जदाएगा कि उसका वीडियो से कोई लेना देना है ही नहीं इधर आप ये भी देखेंगे कि दूसरे ही बल तान्या फतह और जैस्मीन तीनों पहुँच जाएंगे इंडिया इंडिया आकर तान्या कहेगी कि उसे पंजाब में अपना सा लग रहा है काफी जाड़ा अच्छा लग रहा है और इधर वेक मेंशन में आप ये देखेंगे क कि फतह की मा लाजवाब खाना बनाती नजराएगी फतह के स्वागत की तैयारिया करने में जुटा होगा पूरा विर्ख परिवाद संधूस को भी बुलाया है फतह में कौल करके क्योंकि वो एक बड़ा सच सभी को बताना चाहता है सच का नाम सुनकर अभिराज ड़ जाए उधर जब टैक्सी में ये तीनों बैठे होंगे तो फतान्या का नजरों ही नजरों में आमना सामना भी होगा जैस्मीन लगातार तान्या को समझा रही होगी कि ते जो कैसा बरताव करती थी ते जो लोगों का किस तरह खयार रखती थी इस तरह की सारी बाते होती नजर तान्या और फते को एक साथ देख कर फते की मां का खुशी का ठिकाना में ही रहेगा वे उन दोनों की आर्ती उतारती नजर आएगी और परिवार वाले सभी तेजो को देखकर हैरान हो जाएंगे तेजो की मां सत्ती तेजो को गल्ल लगाएगी और कहेगी कि मुरी बच्ची जिन्दा है सभी परिवार वाले हैरान होंगे उधर तेजो के पिता जब तेजो को देखेंगे तो वो हैरान हो जाएंगे साथ ही एक बड़ी बात कहेंगे वो कहेंगे कि ये लड़की हमारी तेजो है ही नहीं अब आगे क्या होता है सीवियल की कहानी में इसका पता सीवियल के आने वाले एपिसोर से चलेगा टीवी टाउन से जुड़ी लेटिस्ट ख़बरों के लिए हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें ताकि आप तक पहुचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अफडेट